आप देख रहे हैं दखल न्यूज दिल्ली के कारखाने में लगी आग 43 लोगों की मौत 56 को रेस्क्यू कर बचाए गया दुशकर्णियों को तेरंगाना के मंत्री के चेता ही अगर किसी ने गलत दिया तो एंकाउंटर होगा तुन्ना अप पेडिता का हुआ अंतिन संस्कार पेडित परिवाद को 25 लाग घर और बेहन को मिलेगी नौक्त विधान सभाद व्यक्ष एनपी प्रदापती ने बताया कमनाथ को भदबार बहार देव सिखी तुन्ना और दुख्य मंत्री कमनाथ को खेट की मूली कहने से कॉंग्रेसी नाराज शिवराज के घर पहुचे प्रदशन करें नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दाखल न्यूस खबरे विस्तार से बड़ी खबर दिल्ली से है दिल्ली अनाज मंडी के फिल्मिस्तान छेत्र में सिथ एक कारखाने में तड़के आग लगने की घटना से 43 लोगों की मौत हो गई इस दौरान 56 लोगों को रेस्क्यू कर आग से बचाएं गया जिस समय घटना हुई उस वक्त इमारत में 300 लोग मौजूद थे सिल्मिस्तान छेत्र के कारखाने में अचानक आग लगने से अफरात तफ्री मच गई जब तक लोग कुछ समझ पाते तब तक आग ने उन्हें अपनी चपेश में ले लिया था कुछ लोगों का धुए से दम घुटने लगा एक एकर 43 लोगों की जान चली गई दिल्ली फायर सर्विस के चीफ फायर ओफिसर अतुल गर्ग ने बताया कि 56 से अधिक लोगों को आग से बचाया गया है बताया जा रहा है कि आग लगने की सूचना के बाद दमकल की गारिया मौके पर पहुचने लगी थी आग लगने के कारण का भी तक पता नहीं चल पाया है बताया जा रहा है कि आग से तीन इमारतों को अपनी चपेट मिले लिया दमकल विवाग की तीस गारिया मौके पर आग उजाने के काम में लगी रही इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि आग कितनी भयावाह रही होगी इमारत की एक फैक्टरी में काम करने वाले करमचारी मौकमद आजाद ने बताया कि फैक्टरी में करीब 300 लोग सो रहे थे आग दूसरी और तीसरी मंजिल में लगना शुरू हुई थी इसलिए हाथसे के बाद पहली और दूसरी मंजिल में रह रहे कई लोग बच निकले में कामियाब हो गए जबकि जीने तक आग फैलने के बाद दूसरी और तीसरी मंजिल में कई लोग आग में फजके और वहां से नहीं निकल पाए प्रत्यक्षदर्शियों का कहना था कि जब एक एंबुलेंस बाहर निकलती है तो ही दूसरी एंबुलेंस अंदर आपाती है जिस मकान में आग लगी थी वहां चेक फैक्ट्रिया चल रही थी अंदर फसे लोगों को निकालने के बाद घायलों को आर एम एल अस्पताल लेडी हाजिंग और हिंदू राव अस्पताल सहे चार अस्पतालों में पहुचाया गया बताया जा रहा है कि शनिवार को मलदूरों ने देर रात करीब एक बजे तक काम किया था लेहाजा जब आग लगी तो वे गहरी नींद में सो रहे थे ज्यारतर लोगों की मौत दम घुतने की वज़ा से हुई पी अन नरिन मोदी ने दिल्ली में हुए भीशन अगनी कांड में म्रत्कों के करीबी रिष्टेदारों को दो-दो लाख रुपे और गंभी रूप से घायलों को पचास हजार रुपे का मौवज़ा देने की घोशना की है यह राशी प्रधान मंतरी राहत को शिदी कि मैंने घटना की नियाएक जाच के आदेश दिये हैं म्रत्कों के परिजनों को 10-10 लाख रुपे और घायलों को एक एक लाख रुपे मौवज़ा दिया जाएगा दिल्ली पुलिस ने इमारत के मालिक के खिलाव आईपीसी की धारा 304 के तहद मुकदमदश कर लिया है दि दुशकर्मियों को तिलंगाना के मंतरी तलासानी श्री निवास यादव ने दो टूक चेतावनी दी है यादव ने एंकाउंटर को जाइस ठहराते हुए कहा कि अगर किसी ने गलत किया तो एंकाउंटर होगा हैदरबाद में महिला वेटनरी डॉक्टर के साथ हुए दुशकर्म और हत्या के मामले में तिलंगाना के एक वरिष्ट मंतरी ने बड़ा बयान दिया है राजिके पजुपालन मंतरी तलासानी श्री निवास यादव ने चारो आरोपियों के एंकाउंटर को सही ठहराते हुए कहा कि को भी इस तरहा का कुरूर अपराद करता है तो वह पुलिस मुद्धेड में मारे जाने की उमीद कर सकता है उन्होंने कहा कि यह एक सबक है यादव ने एक स्थानिय चैलिविजन चैनल से कहा कि यदि आपका आसरन गलत है तो आप किसी भी आदालती मुकद में जेल की सदा या बाद की जमानत से लाभनवित नहीं होंगे ऐसा कुछ भी नहीं होगा यादव ने अभियुक्तों की हत्या पर कहा कि राज में कानून और विवस्था की स्थिती को सुधारने के लिए चंदर शेखार राव की प्रती बदता का यह एक उधारन है उन्होंने कहा कि यह एक बहुत ही मजबूस संदेश है जो हमने दिया है यह अदर्श है जिसे हमने देश के लिए निधारित किया है हम न केवल अपनी कल्यार कारी यूजनाओ के माध्यम से बलकी कानून विवस्था के मुद्दों से निपटने के माध्यम से भी एक मौडल इस्थापित कर रहे हैं उन्होंने कहा कि संबन में मुख मंत्री पर उंगली उठाने से कोई फाइदा नहीं होगा क्योंकि कई ऐसे हैं जो उनका समर्थन करते हैं इससे पहले तिलंगाना के परिवहन मंत्री पी अजय कुमार ने भी एक ऐसा ही दावा करते हुए कहा था कि राज ने खुद को सवत्रत न्याय देने का रोल मॉडल बनाया है मंत्री ने पत्रकारों से कहा था कि हमने दिखाया है कि अगर कोई हमारी बेटियों पर बुरी नजर डालता है तो हम उसकी आँखे नोच लेंगे मुर्भेड से पीडित के परिवार को शांती बिली है उनाव की गैंगरे पीडिता का अंतिम संसकार उसी के गाउं में किया गया पीडिता के परिवार ने मांगी थी कि जब तक मुख मंत्री नहीं आएंगे तब तक अंतिम संसकार नहीं किया जाएगा इस पर पुलिस प्रशाशन ने अलाधिकारियों ने परिवार से बात की और अंतिम संसकार के लिए मनाया सफतर गंज अस्पताल में शानिवार को पीडिता का निधन हो गया था प्रधान मंत्री आवास यूजनाफ फंड से पीडिता के परिवार के लिए 25 लाख रुपे का मौपजिक आयलान हुआ था साथ ही सरकार ने पीडित परिवार को फास्ट्रेक कोट में केस चलाने का भरोसा दिया है पीडिता की बहन को नौकरी देने का वादा सरकार ने किया है उन्नावरे पीडिता के परिचनों से पुलिस प्रशाशन ने बात की और पुलिस प्रशाशन से मिले आशवाशन के बाद परिवार ने कहा शफ को दफनाएंगे वहीं पीडिता का स्मारक बनेगा पुलिस कमिशनर ने कहा पीडित परिवार को 25 लाख रुपे दिये गए हैं पीडित लड़की की बेहन को सरकारी नौकरी दी जाएगी आवास यूजना के तहद परिवार को मकान दिया जाएगा और लड़की की बेहन को पुलिस सुरोफ्षा दी जाएगी घर पर भी सुरोफ्षा करमें तैनाथ किये जाएगे परिवार निर्धन है और इनके अपने जो संसाधन है वो भी सिमीत हैं मज़दूरी करते हैं और बहुत थी गरीब परिवार है तो जो सुविधाए हैं हम वो भी साथ में एक हमारे जो होना चाहिए अदरवाइस भी होना चाहिए वो सरकार की और से हम उपलप्द कराएंगी लिया जाए लेकिन ये जो जिम्मेदारी है जिम्मेदारी के भाव से हम उनको अलग से बाकी सुविधायें भी सरकार की और से जो अनुमन्य होती दी जाती है आपके लिए एक बड़ी खबर जिसे देखकर आप जान पाएंगे कि राजनीती में चापलूसी कैसे की जाती है औ भी खूले मंच पर जब आप अपनी आखों से देखेंगे अपने कानों से सुनेंगे तो सोच में पढ़ जाएंगे कि हमने कैसे लोगों को अपना जनप्रती निधी चुना है मौका कॉन फॉंडेशन द्वारा आएजित सेमिनार का था जो मध्यप्रदेश विधान सभा के मानसरों अर्थ सभागार में हुई थी विधान सभाध्याच एनपी प्रजापती ने जब संबो धन दिया तो केलाश परवत पर बैठे महादेव भी एक पल को सोच में पढ़ गए होंगे कि मध्यप्रदेश की धर्ती पर भी मेरे जैसा कोई है जी हाँ सुनिए कि क्या बोल गए विधान सभाध्याच एनपी प्रजापती हमारे जो शंकर है देवादी देव माननी कमलनाग जी उनको बुलाते रहिए स्पीकर अपने आपकी शहता रहेगा बहुत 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 ज़र्णवाद तो सुना अपने सहाव ये तो चापलूसी की हग है अध्यक्ष महोदे की बात सुनकर ऐसा महसूस हो रहा है जैसे मुख्यमंतरी कमलनाग देवादी देव महादेव हैं तो वे खुद महादेव के गण हैं एक बार फिर सुनिए कि वो कमलनाग को देवादी देव बता कर अपने आपके बारे में आयोजिकों को क्या बताना चाहा रहे हैं अब आप समझी गए होंगे अध्यक्ष जी क्या कहना चाह रहे थे वो कह रहे हैं कि आप हमारे जो शंकर हैं यानि कमलनात जी को बुलाते रहे तो उनके गड़ यानि स्पीकर खुद आते रहेंगे ये सब अध्यक्ष मोहदे कमलनात की मौजूदगी में बोला जा रहा था वे कमलनात को भगवान शंकर वता रहे थे और कमलनात ये सब सुनकर अपने आपको आत्ममुद महसूस कर रहे थे ये सब क्या कह गए अध्यक्ष मोहदे वे क्या अपने पद की गरिमा भूल गए थे वे शायद भूल गए कि मुखमंत्री और विधान्सभा अध्यक्ष का पद एक समान होता है और अध्यक्ष जी आप तो पक्ष हो या विपक्ष सभी विदहाईकों के मुखिया हैं आपका हर काम निस्पक्ष होता है मगर आपकी ये बाते सुनकर ऐसा लग रहा है कि मुखमंत्री की कृपा से मिले इस पद का रिण उतारने के लिए आप कमलनाथ को भगवान शंकर बताकर भरपूर कोशिश कर रहे हैं हमारे जो शंकर हैं बेवादी देव माननी कमलनाजी उनको बुलाते रहे हैं इस पीकर अपने आपकी शहाता रहे हैं बहुत बहुत धर्णवाज पुर्व मुखे मंतरी शिवरा सिंग चोहान के दिये बयान के खिलाफ कॉंग्रेस के कारेकरता ने धरना प्रदशन किया शिवरास सिंग चोहान को गेट वेल सून केहने कॉंग्रेसियों को पुलिस ने जाने नहीं दिया तो कॉंग्रेसियों की पुलिस से जड़प हो गए शिवरास सिंग ने एक बयान में कहा था कि हम इंदरा गांधी से नहीं डरते तो कमलनात किस खेत की मूली है सीम कमलनाथ पर दिये इस बयान से कांग्रेसियों में नाराज़ी है पुर्व मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान के दिये बयान की हम इंदरा गांधी से नहीं डरे तो कमलनाथ किस खेत की मूली है से कांग्रेसी भड़क गए और धरना प्रदशन किया कॉंगरेस कारेकरता हास में गुलाब और कार्ड लिये शिवरास सिंग चोहान को गैट वैल सून केहने पहुचे इस दورान पुलिस ने उन्हें शिवरास सिंग चोहान के बंग्ले से कुछ दूर पहले ही रोक लिया तो कॉंग्रेसियों की इस बीज पुलिस से जड़प हो गए मद्वदेश के पूर्व मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान के खिलाफ कॉंग्रेस ने मोर्चा खोल दिया है शिवराज के दिये बयान के विरोध में कॉंग्रेस कारेकरता सुबा चातरपती शिवाजी की प्रतिमा के पास एकत्रित हुए और फिर भाजपा के पुर्व सरकार और शिवराज के खिलाफ नारे लगाते हुए उनके बंगले की ओर बढ़ने लगे जिसके बाद पुलिस और कॉंग्रेसियों में जड़प हो गई शिवराज ने सागर में प्रदर्शन के दोरां सीम कमलनाथ के खिलाफ बयान दिया था शिवराज ने अपने बयान में कहा था कि इंद्रा गांधी से नहीं डरे तो कमलनाथ किस खेट की मूली है अरे कमलनाथ हम तो इंद्रा गांधी से ने डरे रे जब छोटे छोटे से थे तब जालो में इमर्जेंसी में राहे रे तो तुम किस खेट की मूली हो अबी कॉंग्रेस के ज़ाध्यक्ष कलाश मिचरा जी और उनके साथ के सभी कारकारता करीब पांसो के असपास थे सभी लोग यहां प्रतर्शन करने के लिए आये थे नेकसा शोरूम के सामने बेरिकेट पे इनको रोक लिया गया था कुछ दो तीन कारका चार पांच कारका आंगे निकल गया थे उनको थोड़ा सो और आंगे जा करके रोक लिया गया था इनके दोरा इस जिम साब को गयापन दिया गया है और तसीलार साब को गयापन दिया गया और उसके बाद इस प्रदर्शन को खतम कर दिया गया है मद्रदेश पुलिस पर सरकार का के इस कदर दवाब है इस बात का अंदाजा इस से लगाए जा सकता है कि भुपाल की सांसर साब्वी प्रग्या ठाकुर को जलाने की धंकी देने वाले कॉंग्रेस विधायक गोवर्धन दांगी के खिलाफ पुलिस ने मामला दर्ज करने से मना कर दिया सांसत साध्वी प्रग्या के घंटो पुलिस स्टेशन में बैटने रहने के बाद भी पुलिस ने उनकी शिकायत पर कोई कारवाई नहीं की कमलना सरकार के दवाब में काम कर रही भुपाल पुलिस ने जब कॉंग्रेस विधायत को वर्धन दांगी पर के इस दर्ज नहीं किया तो सांसत साध्वी प्रग्या सिंग को कमला नगर ठाने में धरने पर बैठना पड़ा लेकिन सरकार के दवाब में पुलिस विधायक के खिलाफ F.I.R. नहीं कर पाई सांसत प्रग्या ने ठाने में कहा कि मैं खुद चल कर आई हूँ तो लिखित में शिकायत की क्या जरूरत है अभी F.I.R. दर्ज की जाए पुलिस अधिकारियों ने आनाकानी की तो साध्वी ने पुलिस अफसरों के सामने चूडियां फैक कर आकरोज जाहिर किया और धरना दिया मैं यहाँ दो घंटे से बैटी हूँ लेकिन मेरी F.I.R. दर्ज नहीं की गई मुझे कांग्रेस बिधायक कोवर दंदांगी ने जिन्दा जलाकर मारने की धंकी दी है उसके खिलाब मैं F.I.R. करने आई हूँ और पुलिस प्रशासन फोन पे फोन लगाता रहा लेकिन यह एतने दवाव में है कि इनोंने कांग्रेस सरकार की इतने दवाव में है कि इनोंने किसी भी प्रकार से F.I.R. करने के लिए मना कर दिया है और इसलिए अब हम सत्याग्रा करेंगे और इसी थाने के गेट पर धरना देंगे जब तक हमारी F.I.R. नहीं लिखी जाती साध्वी के समर्थक इस दोरान पुलिस स्टेशन में धरने पर बैठे रहे पुलिस सुत्रों ने बताया कि उन्हें उपर से मामला दर्ज नहीं करने के निदेश मिले है इसके बाद करीब देड़ गंटे प्रग्या और उनके समर्थक धरने पर बैठे रहे बाद में बीजेपी हाई कमान से फोन पर बात होने के बाद प्रग्या ने धरना समाप्त कर दिया संसद में नाथुरामकोर्ट्चे को लेकर दिये गए फोपाल संसद साथी प्रग्या ठाकुर के बयान के बाद कॉंग्रेस विधायत को वरधन तागी में खोश्णा की थी कि वेप्रग्या सिंग को जिंदा जला देंगे समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहे रखाले संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूटनीती तक दख ब्रेक के बाद आपका स्वागत है मद्रदेश के कॉंग्रेस राज में रेत माफियाओं के होसले इसकदर बुलंद हैं कि अब सीधे सरकारी करमचारियों को धंकाने से बाज नहीं आ रहे हैं ऐसा ही एक मामला च्छतरपूर में देखने को मिला है कॉंग्रेस राज आते ही वक्त बदला तो रेत माफियाओं के होसले फिर बिलंद हो गए छतरपूर में रेत माफिया सरकारी करमचारियों को धंकाने से पीछे नहीं हट रहे हैं ताजा मामला चंदरनगर रेंज के सिगोन का है जहां वन विभाग में पदस्त बीट गार्ड अयोध्या प्रसाद धुर्वे को डंप रेत पर कारवाई करने पर जान से मारने की धंकी रेत माफियाओं ने दी हैं जिस पर बीट प्रभारी ने बमीठा थाने में निखिट शिकाट की है और धंकी देने वाले का ओडियो भी पुलिस को दिया है से निर्देश लिए उन्होंने कायमी दर्ज कराने की सूचना दी है मद्वर्देश के जनसंपर्ग मंत्री पीसी शर्मा और मद्वर्देश विधान सभाध्यक्ष एंपी प्रजा पती ने भोपाल दर्शन नगर में संजीवनी क्लीनिक का उद्गाचन किया स्वास्त सेव के बीच प्रमुख कसबो और शहरों में कुल 208 संजीवनी क्लीनिक खोली जाएंगी इनमें 88 सुविधाय मार्श 2020 तक चालू हो जाएंगी दिल्ली के महला क्लीनिक के आधार पर बने ये क्लीनिक अभी तक इस तरह की सेवाओं से दूर रहे शहरी जुगी बस्तियों के प्रजापती ने संजीवनी क्लीनिक काउद घाटर किया लोगों के घर घर इलाज पहुंचाना ये इसका कंसेप्ट है और कमना जी ने पूरे मदवदेश में इसकी शुरूआत हो रही है आज बोपाल में ये प्रिजश्ची नगर में यही अद्दुती एकारियोजना, ऐसी अद्दुती एकारियोजना सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस, सिर्फ और सिर्फ कमनलाथ और सिर्फ और सिर्फ PC शर्मा, यही तो दे सकते हैं, यही है हमारी कारियोजना, यह वास्तविक रूप में अंतिम छोड तक मानव सिवा करने की पह ये क्लिनिक सुभा 10 बजे से शाम 6 बजे तक खुलेंगे इनमें सामाने ओपिडी सेवाएं गर्वती माताओं के लिए प्रसफ पूर्वदेग भाल टिका करण संक्रमंग और गैर संक्रमंड जोगों की स्कैमिंग ये MCD विशेश रूप से उच रख्त चाप मधूमे और दी जाएंगे पंचाइद मंतरी कमलेश्वर पटेल ने कहा कि लोगों को अब अफसरों और कलेक्ट्रिट चक्कर लगाने की जुरत नहीं है अब आपकी सरकार आपके द्वार पर हैं कॉंग्रेस सरकार की प्राथमिक्ता में सबसे पहले किसान और आम लोग हैं आपकी सरकार आपके द्वार कारिक्रम में सिंग रॉली के डूंट की पहुँचे पंचाइद मंतरी कमलेश्वर पटेल ने कहा कि आपकी सरकार आपके द्वार में अब हर अधिकारी जन्फितिनी भी आपके घर तक पहुँच रहे हैं पहले आम जन्ता और किसानों को तहदील और कलेक्टेड कारियालें में चक्कर लगाने पड़ते थे लेकिन अब सरकार खुद आपकी समस्याओं का निराकरन करने आपके द्वार पहुँच रही हैं उन्होंने कहा कि सरकार के पहली प्राथ मिक्ता के सानों और आम जन्ता को सुविधाय दे रहा हैं आपकी हर समस्या का निराकरन अब आपके गाउं में ही किया जाएगा हमारा काम है निराकरण करने का और ज्यादस ज्यादा निराकरण हो ज्यादस ज्यादा सरकार के लोग जमीनी अस्तर पहुंचे उसके लिए सरकार पूरी तरह से सत्व प्रयास कर रही है और यही तो लोग तंत्र है यही तो प्रजा तंत्र है कि लोग अपनी बात कहीं भी जा सारे लोग वहां जाकर सुनवाई करते हैं तदकाल निराकरण करते हैं और हम समस्ते इससे अच्छी पहल नहीं हो सकती और कोई एक दिन एक सब्ता के लिए नहीं है यह पूरे पांच साल के लिए हमारी सरकान ने ऐसी विवस्था बनाए इस जन समस्त्या निवारन शिवर में मंत्री पतेल ने जनता के कई आवेदनों का निराकरण मौके पर ही कराया मंत्री ने स्वासाहिता समहों को ग्रामीड आजली का मिशन के तहत सबजी उत्पादन के लिए 21,15,000 वहीं हिद ग्राहियों को लाडली लक्ष्मी योजना मात्र ववंदन योजना के प्रमान पत्र वित्रित किया इस मौके पर पतेल ने करोणों रूपए के विकास कार्यों का शिलान्यास और भूमी पूजन भी किया एक तरफा प्यार में पागल एक व्यक्ती ने सरेयाम धारदार हसिये से महिला पर कई वार करके उसे गंभी रूप से घायल कर दिया घटना के बाद नाराज लोगों ने आरोपी की जमकर पिताई लगाई और उसे पुलिस के हवाले कर दिया महिला गंभी रुप से घायल है, अस्पताल में उसका इलाज जारी है, आरोपी लंबे समय से महिला को परिशान कर रहा था बुद्वारी बस्ती बजरंग चौक, खप्रापारा में रहने वाला इंदरपाल टूने पती से अलग एक बच्ची के साथ रहने वाली 32 साल की एक महिला के पीछे लंबे समय से पड़ा हुआ था महिला नो इसे कई बार फटकार भी लगए, इसके बावजोद वे महिला का पीछा करता रहा परिशान होकर पेड़िक महिला मकान बदल लेती थी, पर वे भी आसपास छेतर में ही किराय का मकान लेकर रहने लगता था चार अक्टूबर को उसमें आंगन में नहते वक्त महिला का वीडियो मॉबाइल में बना लिया और उसे अपने साथ रहने के लिए मजबूर करने लगा जब महिला ने वीडियो डिलीट करने का दवाब बनाया तो यूवक ने वीडियो शोशल मीडिया में वाइरल कर दिया इसकी शिकाथ पुलिस से की गई और आईटी एक्ट के तहट इंदरपाल की गिरफतारी की गई ये सरफिरा जेल से छूटने के बाद से ही महिला से बदला लेने की फिराख में था शुकरवार ये यूवक महिला के घर जाधमका और विवाद करने लगा इस बीच धारदार हसिये से उसके चेहरे पर कई बार कर बुरी तरहां उसे जख्मी कर दिया बरबरतापूर्वा की गई हरकत से महिला के चेहरे गरदन नाक वा, कान में गंभीर जोटे आई हैं गंभीर अवस्ता में महिला को Tal के लिए जिला असपताल में दाखिल करा आया गया वहीं आरोपी को हत्या के प्रयास के मामले में गिरफतार कर लिया गया है पर इंद्रपाज कोंडिराम के लगती ने पूरो परचीत है ने अदर्दा रतियार से अंबला किया है थी ने अधर्दा रतियार ने की अधिय इसको अस्पताल लाया गया है अस्पताल में भी इसकी सुदर ले इस समानी इस थिती है इंदरपाल मूलतहा मुंगेली जिले का लोर्मी लिवासी है गटना के बाद आरोपी भागता इससे पहले आसपास के लोगों ने उसे घेर कर दवोश लिया खून से लत्पद गंभीर अवस्था में पड़ी महिला को देख लोगों का गुसा भड़ा गया और उसकी पिटाई कर दी मौके पर पहुँझी पुलिस ने उसे हिरासत में लिया पिटाई से उसके सिर में भी चोटे आए हैं हमीदिया अस्पताल में इलाज कराने के लिए भरती हुई एक बुजर्ग महिला के पर से अस्पताल की ही महिला सफाई करमचारी ने 26,000 रुपे चुरा लिये यह पूरा मामला अस्पताल के सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गया जिस से आरोपी महिला करमचारी की पहचान हुई पुलिस ने चोर सफाई करमी को गरफतार कर चोरी की गई रकम को बरामत कर लिया है ग्राम कापूर विदी शानिवासी अस्थी वर्षिये गोपी बाई को खायला वस्था में 3 दिसंबर की राद 108 अम्बूलन से हमीदिया अस्पताल में भरती कर आया गया था बरती महिला गोपी के पर्ष से 26,000 रुपे चोरी हो गया यह चोरी अस्पताल की सफाई कर्मी यूडीसी कंपनी की कर्मचारी अमा सिलावट ने की उसकी यह चोरी cinco लिएवी कैमरे में गैद हो गए जिससे ही महिला की पहचान हुई पुलिस ने महिला कर्मी को गराफ़तार कर लिया है पुलिस ने उमा के पास से चोरी की रकम भी बरामत की हाला कि पुलिस को जो रकम मिली है वो गुछ कब है पुलिस को आशिंका है कि चोरी की वारदास में कुछ और लोग भी शामिल हो सकते हैं जिन्होंने वारदास के बाद रकम का अपस में बटवारा कर दिया होगा कोई भी जा थाना पुलिस की माने तो प्रकरण डज़ करने के बाद एक टीम को गंजबा फ़दा भीडा गया था जहां से आरूपी उमा को गरफतार किया गया पुलिस की टीम उसे थाने लेकर आई और वारदात के संबन में उसे पूश्टाच की शुरुआत में उसने पुलिस को गुमरहा करने की कोशिश की लेकिन जब सीसी टीजी फोटेश दिखाए गए तो वे खामोश हो गई पुलिस उसे वारदात में शामिल दूसरे लोगों के बारे में भी पूश्टाच कर रही है इस बुलिटन में फिलहाल एतना है आप देखते रहे है दखल न्यूज दखल आपके हक में आप देख रहे हैं दखल न्यूज संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने ता चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकडंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता, व्यापार से उद्ध्योगों ता, राज़्टीती से कूटनीती ता, दखन न्यूज, आपके हत्ता